हम जो योजना लाए हैं वो हर साल, हर साल, एक समय के लिए नहीं है, हर साल साल में तीन बार और सरकारी खजाने से हर वर्ष पचहत्तर हजार करोड़ रुपया किसान के खाते में जमा होगा।
हे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि पीएम किसान सम्मान निधि योजना की पहली किस्त के लिए आवेदन सिर्फ कल तक कर सकते हैं? तो आइए जानते हैं इस वीडियो में कि कैसे और कहां करना होगा फॉर्म जमा, ताकि आपको प्रधानमंत्री मोदी जी की तरफ से छह हजार रुपए तीन किस्तों में मिल सकें। दोस्तों, किसानों को छह हजार रुपए वार्षिक देने वाली इस योजना की पहली किस्त के लिए आवेदन करने की आखिरी तिथि छह मार्च है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पप्पू दीक्षित, आप देख रहे हैं यूट्यूब का चैनल Only Single Like. दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों ने लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि वीडियो में आगे आपको बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। दोस्तों, किसानों को छह हजार रुपए वार्षिक देने वाली प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के पहले चरण के लिए आवेदन सिर्फ छह मार्च तक किया जा सकता है। इस दौरान जिन किसानों ने अब तक पहले चरण के लिए आवेदन नहीं किया है वे अपने फॉर्म भरकर कल तक लेखपाल के यहाँ जमा करा सकते हैं। दूसरे चरण के लिए पंजीकरण बाद में शुरू किए जाएंगे। बता दें दोस्तों कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत लघु और सीमांत किसानों को छह हजार रुपए वार्षिक मिलेंगे। इसमें तीन किस्तों में दो दो हजार रुपए किसानों के खाते में पहुंचाए जाएंगे। पहली किस्त के लिए अभी तक दो लाख नब्बे हजार किसानों की फीडिंग अभी तक की जा चुकी है। जो किसान अब तक आवेदन नहीं कर सके हैं वे छह मार्च तक पंजीकरण जरूर करा लें। इसके लिए किसान फॉर्म लेखपाल से लें। अब अगर आपके मन में ये सवाल है कि फॉर्म कहां से मिलेगा, तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहली बात ये जरूरी है कि आप किसान हो और ये किसान फॉर्म आपको लेखपाल से मिलेगा और इसे भरकर खसरा, खतौनी, आधार कार्ड, बैंक खाता संख्या आदि की प्रतिलिपि को फॉर्म के साथ अटैच करें। और अभी आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, तो आप ये फॉर्म जल्द से जल्द लेखपाल के यहाँ जमा कराएं।
हम दस साल में साढ़े सात लाख करोड़ रुपया देंगे। कितना? साढ़े सात लाख करोड़। कितना? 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 साढ़े सात लाख करोड़।
जिला कृषि अधिकारी डॉक्टर राम प्रवेश वर्मा ने बताया कि जो किसान अपना पंजीकरण छह मार्च तक नहीं कराएंगे वो इस योजना के तहत पहली किस्त का लाभ नहीं ले सकेंगे। इस फॉर्म के तहत बुजुर्ग किसानों को भी लाइन में लगने की कोई जरूरत नहीं, आप अपने नियरेस्ट लेखपाल से मिल लें। और दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं किसान सम्मान निधि योजना के तहत कौन से किसान एलिजिबल हैं या किस किसान को मिलेगा, किस किसान को नहीं मिलेगा, तो वो एक वीडियो मैंने ऑलरेडी डाल दिया है। इस वीडियो को देखने के बाद वो वीडियो और देख लीजिए ताकि आपको इस स्कीम की पूरी डिटेल पता चल सके। और यदि दोस्तों आपके मन में पीएम किसान सम्मान निधि योजना को लेकर कोई डाउट है या कोई सवाल है तो आप कमेंट जरूर करें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें। मन में कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट करें। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि इसी तरह की वीडियो आपको, इसी तरह के अपडेट आपको मिलते रहें। तो मिलता हूं अगले और एक्साइटेड वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।
कोई बिचौलिया नहीं, कोई दलाल नहीं, कोई मेरा तेरा नहीं, न कोई जाति के आधार पर, न कोई धर्म के आधार पर, हर किसी को पांच एकड़ और उससे कम जमीन है उन सबके खाते में सीधा पैसा जाएगा।